कोरोना वायरस की अगर बात करें तो इस समय देश भर में कोरोना वायरस के हालांकि मामले बहुत कम नजर आए हैं, लेकिन लोगों में एक पैनिक जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिएट होता हुआ नजर आ रहा था। लेकिन कल रात को जिस तरह से देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने एक बहुत ही अच्छा मैसेज जो है लोगों के नाम दिया और उन्होंने कहा कि जो रविवार का दिन है, 22 मार्च को दिन है, उस दिन जो है कर्फ्यू जनता के नाम से जो है उन्होंने कहा है कि एक दिन आप घरों से अपने बाहर ना निकले, कोई जरूरी काम ना हो तो बिल्कुल भी ना निकले। और इस समय करनाल के जो पुलिस अधीक्षक हैं, SP हैं सुरेंद्र सिंह भौरिया, वो करनाल के लोगों को एक बहुत ही जरूरी मैसेज देते हुए नजर आ रहे हैं। उनसे हम जानना चाहेंगे सर, क्या कुछ एक अपील करना चाहेंगे करनाल की जनता को? हालांकि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी कल एक देशवासियों के नाम एक जरूरी संदेश दिया है, तो इस पर क्या कुछ एक मैसेज देना चाहेंगे? क्योंकि लोगों में पैनिक बहुत ज्यादा है, लोगों में कल इस तरह का भ्रम फैल गया कि एक हफ्ते के लिए जो है भारत बंद हो सकता है, लोग सब्जी मंडियों में, केमिस्ट शॉप्स पर काफी रश देखने को मिला, तो क्या कुछ मैसेज करनाल के लोगों के लिए?
देखिए, मैं आपके माध्यम से <clears throat> यही अपील करना चाहूँगा कि सबसे ज़रूरी जो बात है कि पैनिक बिल्कुल ना करें, घबराए ना। आपको पेशेंस रखने की और समझदारी दिखाने का ये समय है ये, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि इस बार अब सावधानी बरतनी ज़्यादा ज़रूरी है। एक वायरस आप सभी जानते हो, कोरोना वायरस पूरे दुनिया में फैलता जा रहा है, लेकिन इसमें बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं। आपने छोटी-छोटी बातों का ध्यान रखना है, साफ़ सफाई रखनी है और जितना हो सके आप घर में ही रहें, अननेसेसरी बाहर ना जाएं, मास गैदरिंग को अवॉइड करें, किसी से भी हाथ ना मिलाएं, आप अपने हाथ को बार-बार साफ़ करें, सैनिटाइ-, चाहे सैनिटाइज़र से या हाथ धो के। और ऐसा कोई पैनिक की बात नहीं है कि सामान ख़त्म हो जाएगा या अब हम पहले ही होर्डिंग कर लें। जो सामान है वो सारा सामान मिलेगा। प्रशासन की तरफ से सभी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं, केवल आपको सहयोग करना है और ध्यान देना है।
तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर कीजिएगा। ये लाइव तस्वीरें देख रहे हैं। सर, एक और मैसेज क्या कुछ देना चाहेंगे? 22 मार्च को जो है कर्फ्यू की बात कही गई थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से कि सुबह से लेकर रात तक जो है आप अपने घरों में रहें, तो कहीं ना कहीं प्रशासन भी इस चीज़ को लेकर नजर रखेगा, तालमेल बना के रखेगा कि कोई शरारती लोग जो है कुछ गलत इस चीज़ का फायदा ना उठा पाए।
देखिए, बिल्कुल प्रशासन की ओर से, पुलिस की ओर से इंतजाम रहेंगे, लेकिन ये जो मेरा मानना है कि प्रशासन पुलिस से ज़्यादा हर नागरिक की जिम्मेवारी बनती है कि जो जनता कर्फ्यू की जो बात है संडे को सुबह सात से लेकर रात के नौ बजे तक, उसे आप हंड्रेड परसेंट इंश्योर कीजिए। और ये जनता की भलाई के लिए, सभी के भलाई के लिए है। और इसके पीछे अगर आप गहनता से सोचें तो एक टेक्निकल ग्राउंड भी है, क्योंकि वायरस की कुछ लाइफ है एक पर्टिकुलर आवर्स की, तो यदि हम चौबीस घंटे पूरे भारत में इसे कंटेन कर लेंगे तो बहुत हद, काफ़ी हद तक हम इससे छुटकारा पा सकते हैं।
तो सर, लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे? लोग कल भी इस तरह के मैसेजेस जो है फेसबुक के जरिए, व्हाट्सएप के जरिए देखकर कि भारत बंद होने वाला है, क्योंकि जैसे ही सुबह लोगों को पता चला कि प्रधानमंत्री रात को जो है देशवासियों को संबोधित करने वाले हैं, तो लोगों ने अपने आप ही आइडिया लगाने शुरू कर दिया और व्हाट्सएप पर जो है मैसेज सर्कुलेट होने शुरू हो गए। तो ऐसे लोगों के खिलाफ भी डीसी साहब ने कहा है कि अगर इस तरह की कोई अफवाहें जो है करनाल में फैलाई जाएंगी, कुछ लोगों को गुमराह किया जाएगा, तो ऐसे लोगों के खिलाफ भी कोई केस रजिस्टर किए जाएंगे?
बिल्कुल, डेफिनेटली जो भी ऐसी गलत अफवाह फैलाएगा उनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी।
उसके अंदर पर्टिकुलर सेक्शंस भी हैं जिसके अंदर हम केस दर्ज करके और उनके विरुद्ध कार्रवाई करेंगे।
तो सर अंत में एक सवाल जिला पुलिस कप्तान की तरफ से, आप सभी करनाल वासियों को क्या कुछ एक मैसेज देना चाहेंगे? कोरोना का एक भी मामला अभी तक सामने नहीं आया, लोगों में भ्रम जरूर है, तो क्या कुछ मैसेज आप एक जिला पुलिस कप्तान की तरफ से आप देना चाहेंगे?
देखिए, मैं यही मैसेज देना चाहूँगा कि हमारे डिस्ट्रिक्ट करनाल में एक भी कंफर्म्ड कोई कोरोना का केस नहीं है। बिल्कुल भी पैनिक करने की, घबराने की ज़रूरत नहीं है, केवल सावधानी बरतनी है, इससे ज़्यादा और किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं है।
तो ये आपने देखा कि किस तरह से करनाल के पुलिस कप्तान सुरेंद्र सिंह भौरिया हमारे साथ मौजूद थे और करनाल के लोगों के लिए ये खबर बहुत ही महत्वपूर्ण है। हर करनाल के शख्स तक ये खबर जरूर पहुंचाई जाए और करनाल प्रशासन का, पुलिस प्रशासन का, राज्य सरकार का पूरा जो है इस जो मुसीबत की घड़ी जो है इस समय सामने देश भर में देखने को मिल रही है, उसमें ज़्यादा से ज़्यादा साथ हम सभी को जो है आगे बढ़कर देना चाहिए। Kamal Midha, Karnal breaking news, Karnal.